दोस्तों इस टाइम बहुत बड़ी खबर आ रही है Reliance Jio की तरफ से। Reliance Jio का डाटाबेस हो चुका है लीक्ड और दोस्तों Jio यूज़र्स के जो भी डाटा, जो पर्सनल प्राइवेट डाटा था, वो दोस्तों Jio की वेबसाइट से लीक हो चुका है। और एक दूसरी वेबसाइट है उसके पास, वहाँ पे सारा डाटा आपको मिल जाएगा। दोस्तों वहाँ पे जैसे ही आप अपना नंबर डालते हो Jio का, तो वहाँ पे वो सारी इन्फॉर्मेशन दे देता है, आपका नाम, नंबर और आपकी ईमेल आईडी, अल्टरनेटिव नंबर और दोस्तों आधार कार्ड नंबर या फिर आपने पैन कार्ड नंबर या जो भी दिया होगा, वो सारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपकी वहाँ पे लीक हो चुकी है। तो दोस्तों ये बहुत ही बड़ा बग आया है Jio में, जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से ये और कौन सी वेबसाइट है जहाँ पे ये जो डाटा है वो लीक हो रहा है। तो जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। मेरा नाम है दीपक और DK Tech Hindi की इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
सब्सक्राइब कीजिए DK Tech Hindi चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों ये वेबसाइट है magicapk.com और दोस्तों यहाँ पे जो है Reliance Jio यूज़र्स का सभी डाटा यहाँ पे लीक हो चुका है। यहाँ पे आपको अपना कोई भी Jio नंबर डालना होगा और उसके बाद सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो हो जाएगी। मतलब आपका जो प्राइवेट डाटा है वो यहाँ पे लीक हो चुका है। और दोस्तों Jio ने कहीं ना कहीं कमी छोड़ी है, जिसके कारण इस वेबसाइट ने Reliance Jio यूज़र्स के जो भी प्राइवेट डाटा था उसे लीक करके अपनी वेबसाइट पे स्टोर कर दिया है। और और यहाँ पे कोई भी आपकी पर्सनल डाटा को लीक कर सकता है और उसका गलत। और देखते हैं अब Reliance Jio क्या करता है, इस बग्स को किस तरीके से फिक्स करता है और इस वेबसाइट को बंद करता है या क्या। दोस्तों Reliance Jio से रिलेटेड कोई भी लेटेस्ट न्यूज़ के लिए हमारे DK Tech Hindi चैनल पर बने रहिए। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी और इस वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।